खड़गे साब से अनुरूद करूँगा कि वो अपनी बात आपको कहेंगे आदरी खड़गे साब शुरू में तो मैं आपसे छमा चाता हूँ और यहां की स्तिती क्या है आपने खुद आखों से देखा है इसलिए थोड़ी देर होगे थोड़ी ने एक आदा रिंटा देर हुआ इसलिए मुझे वक्त पे आपके सामने हाजर होने का समय नहीं है तो इसलिए फिर एक बार में आपसे माफी मांग के अपने शब्दों को आगे बढ़ाऊंगा आजादे के पचातर साल के इत्यास में भारती राश्टरी कॉंग्रिस में लगातार इस देश की डिमोकरसी को मजबूत किया और समिदान के रक्षा की आज जब डिमोकरसी खत्रे में है समिदान पर हमला बोला जा रहा है और हर इंस्टूशन को तोड़ा जा रहा है तो कॉंग्रिस पार्टी ने राश्टी स्थर पर और्गनाइजेशनल एलेक्शन्स करवा कर देश की डिमोकरसी को मजबूत करने का एक्जाम्पल पेस किया है कॉंग्रिस प्रेसिडेंट के चुनाओं के सफल आयोजन के लिए मैं पार्टी के सभी डेलिगेट्स, सीनियर लीडर्स, वर्कर्स और जो कोई भी इस कारेक्रन से जुड़े हैं उन सब को मैं दन्वाद करता हूँ आप सबने डेमाकरसिक प्रोसेस में हिस्सा लेकर कॉंग्रिस को मजबूत किया है मेरे साथी स्री शशी तरूर को भी शुबकामना देता हूँ क्यूंकि चुनाओ में हम एक प्रतिमिदी के रूप में हम और ओ खड़े थे लेकिन चुनाओ बहुत अच्छा चला और ओ भी मुझे आकर मिले एक दूसरे से हम मिलकर अपना जो आगे पार्टी को बढ़ाने का भी जो कुछ कॉपरेशन मैंने भी पूछा और उन्होंने भी खसते होगे यह तो एक डेमाकरणी प्रोसेस है हमको मिलके काम करना है यह कहा तो इसलिए मुझे बड़ी खुशी होती है उनको भी मैं धन्यवाद देता हूँ सभी कॉंग्रेस कार्य करता हूँ की ओर से मैं स्रीमति सोन्या गांदी का आभार वेक्त करता हूँ सोन्या जी ने पर्सनल सेक्रिफाइस कर तेवीश वर्ष्टेक कॉंग्रेस पार्टी के अपनी खून पसिने से सिंचा है सोन्या जी की लीडर्शिप में ने केवल हमने दो बार केंदर में सरकार बनाई बलकि अनेकों राज्यों में पांग्रेस को रिवाय किया और राज्यों में भी सरकार उन्होंने बनाई उनका कारिकर इत्यास में याद रखा जाएगा जो इतने लंबे समय तक पुरा कारिकर के पार्टी को एक शक्ती दी आज देश में सबसे बड़ी समश्या कमर्तोड महंगाई एने इंफलेशन बैंकर बेरुजगारी अनिम्पॉमेंट अमीर गरीब के बीच की खाई बढ़ते जा रही है और सरकार के दोरा देश में देश में फैलाई जाने वाली नफरत देश की इन समश्याओं के खिलाब जनांदोलन तयार करने के लिए पूर कॉंग्रे सद्देक्ष स्री राभूल गांदी कन्या कुमारी से कश्मीर तक 3570 किलो मिटर की आत्रा पर निकले हैं आज पूरा देश उनके संगर से जुड़ रहा है मैं कॉंग्रे जनों और देश के लोकों से अपील करता हूँ कि देश के हित में भारत जोड़ यात्रा में शामील होकर स्री राभूल गांदी के कंदे से कंदे मिला कर चलींगे उन्होंने मुझे एक गंटा पहले मुझे उन्होंने कहा कि आपको अभिनंदन आप कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने हैं और मैं एक कॉंग्रेस के सिपाई के नाते काम करते रहोंगा और आगे बढ़ेंगे सब मिलके ऐसा उन्होंने मुझे कहा इसलिए मड़ी मुझे बड़ी खुशी होती है कि वो आध्यात्रा में रहते हुए वो अपना थोड़ा सा समय मेरे लिए उन्होंने पोन पे बिदाया इसलिए मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ आज हम सब को मिलकर कारिकरता के तवर पर काम करना है यहाँ न कोई बड़ा है ना छोटा सब बराबर है हमें देश के सविदान पर हो रहे हमले और देश की डेमोकरसी को खतम करने की कॉंस्परिसिम मिलकर लड़ना है हमें फ्यासिस्ट ताक्तों से लड़ना है जो कमिनलिजम का चोला ओड़ कर डेमोकरिटिक इंस्टूशन पर अटाक कर रहे है हम संगटन को भी मजबूत करेंगे और इन चुनोतियों से भी लड़ेंगे दिल्ली की सत्ता पर वेटे हुए हुकमरान, सरकार बाते तो बहुत करते हैं पर काम कुछ नहीं होता और असलियत में उनके चरित्र को चार सद्दों में अगर में मताऊं कि ये है खोकला चना बाजे घना तो ये उनका काम है तो दोस्तों हमारा मानना है कि देश एक ताना शाही की सनक की भेट नहीं चड़ाया जा सकता हमें एकटे होकर इन विनाशकारी ताकतों को हराना है पार्टी के सबी दोस्तों को समसत से सडक तक लड़ना होगा बूत स्तर पर संगटन के हर साती को जोर से संगर्ष करना होगा मुझे विश्वास है कि जैसे आपने मुझे पर बरोसा जताया है और गरीब परिवार में जन में एक सामान्य व्यक्ति को एक सामान्य खारिकरता को कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया है मैं आपके बरोसे पर खरा उतरने की पूरी-पूरी कोशिश करूंगा जा हिम, जाइ कामरेस Thank you Sir, there will be another opportunity Khadgae Saab has I am very fortunate that I am in charge of the same state that Khadgae Saab comes from So he has asked me to request to all of you उन्होंने मुझे आप से सादर हाथ जोड़कर अनुरोद करने को कहा है कि 26 तारिख को वो अपना कारेभार समालेंगे और उस दिन एक व्यापक पत्रकार वारता कर बहुत सारे सवालों का जबाब लेंगे आज हम सब ने उन्हें अनुरोद किया पत्रकार वारता जिसमें आपके सादर है